नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। देखो भाई, ये जो इन्फॉर्मेशन है ये भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, आपके भाइयों के लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। हम जानते ही हैं कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपना किसी कारणवश एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं इस बार, और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी पहले से जो है सप्लीमेंट्री यानी बैक आ रखी है। तो उन बच्चों के जो है यहाँ पर एग्ज़ाम का पूरा क्राइटेरिया फ़ी का इन्होंने जारी कर दिया है। एक लेटर हम पढ़ते हैं, उसके बाद मैं ऑफिशियल साइट पे आप लोगों को दिखा दूंगा कि कैसे आप लोग जो है अपनी फ़ी आगे प्रोसीड कर सकते हैं। वैसे बहुत सारे अच्छे अच्छे यूट्यूब चैनल हैं जिन्होंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया है, लेकिन उन बेचारों की जो है रीच उस लेवल तक नहीं है कि ज़्यादा बच्चों को वो जो है अवेयर करवा सकें। तो हम जैसे जो चैनल्स हैं अगर वो इन्फॉर्मेशन देते हैं तो हमारी इन्फॉर्मेशन बल्क में जाती है और बहुत सारे बच्चों को अवेयरनेस मिल जाती है, और हर कोई धीरे धीरे ही आगे बढ़ता है यार, वो भी किसी ना किसी दिन जो है बड़े चैनल बनेंगे। सो उनकी भी इन्फॉर्मेशन आप लोग देख लिया करो, अगर आपको अच्छी लगती है तो उनको भी सपोर्ट कर दिया करो। तो यहाँ पर आप लोग को बता दूँ, ये एक लेटर है DGT की तरफ से, तो मैं इसे पढ़ देता हूँ कि क्या इसमें दे रखा है। ये जो Notice है ये सबसे पहले तो 21 तारीख का यानी कल का ही है। तो सब्जेक्ट जो है इसका वो है कि opening link for payment of fee for the left over trainees of AITT 2020 and supplementary examination July 2021। देखो भाई, जब आप लोगों को ज़्यादा इलेबरेट या पूरी चीज़ों को डिटेल में बताना मेरा काम इसलिए है क्योंकि आप लोगों को जब तक प्रूफ ना दो ना, आप में से बहुत सारे बच्चे जो है यकीन नहीं करते कि इन्फॉर्मेशन सही है या गलत है। तो यहाँ पर ये इन्होंने साफ साफ बोला है कि जिन बच्चों की सप्लीमेंट्री थी और जिनके जुलाई में किसी कारणवश जो है एग्ज़ाम नहीं हो पाए, उनको जो है दोबारा एग्ज़ाम देने का मौका दिया जा रहा है जुलाई में। तो यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ कि the following relaxation has been approved by the complement competent authority. All trainees who have not appeared in exam will be given one more chance. उनको एक और चांस दिया जा रहा है जो एग्जाम में अपीयर नहीं हो पाए, ठीक है। As soon as situation are, जो सिचुएशन है वो ठीक हो जाती है, with conducive situation exams can be undertaken in the end of July. तो 2021 के जुलाई में ये बोल रहे हैं कि एंड में जो एग्ज़ाम आप लोगों का हो जाएगा, अगर ये कोविड की सिचुएशन जो है अच्छे तरीके से निपट जाती है तो। This chance will not be counted towards regular chances given to failure student for supplementary as these trainees have been categorized as non appeared for now. तो यहाँ पर जो है जो बच्चे फेल हुए हैं उन्होंने नॉन अपीयर्ड जो है यहाँ पर ये कैटेगराइज में देखो साफ साफ इन्होंने बोल रखा है। सो आप लोग यहाँ पर आपको बता दूं कि in this connection it is inform that the link for payment of fee for this examination will be activated from this और दिस।
ये आपका जो लिंक है ये प्रॉपर तरीके से एक्टिवेट हो गया। मैं अभी ऑफिशियल साइट पे भी आप लोगों को दिखा दूंगा। और एक चीज़ आपको बता दूं, जिन बच्चों ने पहले से फ़ी पे कर रखी है उनको दोबारा फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर एक ऑप्शन भी है, अगर आपने पहले से फ़ी पे कर रखी है तो आप लोग जो है अपनी फ़ी को चेक कर सकते हैं कि हमने फ़ी पे कर रखी है। अगर आपने फ़ी पे नहीं कर रखी तो आप लोगों को जो है यहाँ पर फ़ी पे करने का ऑप्शन दिख जाएगा। तो मैं आपको ऑफिशियल साइट पे लेके चलता हूँ। ये ऑफिशियल साइट है, तो इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन दूंगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर individual payment, candidate can pay, अगर आप एक बच्चे हैं और अपनी पेमेंट पे करना चाहते हैं तो क्लिक here करके आप पे कर दीजिए, अगर आप सिंगल बच्चे हैं तो। और अगर आप किसी में ITI इंस्टीट्यूट को चलाते हैं और आप जो है चाहते हैं कि आपके सारे बच्चों का जो है यहाँ पर एक बार में फ़ी पेमेंट हो जाए, तो आप जो है इनका एक फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट के माध्यम से जो है आप उनके कोड डाल के जो है सारे के सारे फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, उनका जो एम आई एस का कोड होता है उसके बेसिस पे हो जाएगा। और अगर आपने फ़ी पे ऑलरेडी कर रखी है तो यहाँ पर ये लिंक है, इस पर क्लिक करके आप जो है चेक कर सकते हैं। और आप लोग को बता दूं कि दस जुलाई, दस जुलाई तक आप अपनी फ़ी पे कर सकते हैं। तो ग्यारह जुलाई को ये बोल रहे हैं कि आप लोगों का जो है ये बंद हो जाएगा, लेकिन आप दस जुलाई से पहले पहले फ़ी पे कर दो। और exam fee paid candidate list click here, जिन बच्चों ने एग्ज़ाम फ़ी पहले से पे कर रखी है उनकी लिस्ट जो यहाँ पर गिवन है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं सारी की सारी जो है A I T T C B T exam phase two fee paid list है ये। सो यहाँ से लिस्ट दिख जाएगी, या फिर अगर आपने ऑलरेडी पे कर रखी है तो डायरेक्टली लिंक पे क्लिक करके आपको वहाँ पे दिख जाएगा। तो एक बार कंट्रोल एफ करके आप लोग देख लेना कि आपका नेम यहाँ पर है या नहीं है, कितना अमाउंट है यहाँ पर जो है आपको दिख ही जाएगा। किसी का तीन सौ पचहत्तर है, किसी का तीन सौ अस्सी है, किसी का तीन सौ तिरासी है। और ये जो है एक बार अपने कॉलेज से संपर्क करके पता कर लेना कि कितनी फ़ी आप लोग को पे करनी है। अदरवाइज़ जब आप फ़ी पे करने जाएंगे, अगर अगर वहाँ पर कोई फिक्स्ड अमाउंट आ रहा है तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ एक बार अपने कॉलेज से कांटेक्ट कर लेना कि आप जो है फ़ी पेमेंट का क्राइटेरिया कितना आपको करना है। इसके अलावा आप लोगों को बता दूं, बहुत सारे बच्चे बेचारे एस सी वी टी वाले परेशान हो रहे हैं। देखो भाई, जो एस सी वी टी वाले बच्चे हैं ना, मैं जानता हूँ कि उनको परेशानी इसलिए होती है कि उनका स्टेट उसको देखता है। बाकी जो एन सी वी टी वाले होते हैं उनके लिए तो एक अलग से पोर्टल बना रखा है। एस सी वी टी वालों का जो है स्टेट लेवल पे सारी चीज़ें देखी जाती है, तो उनको जो है ज़्यादातर अपने कॉलेज से संपर्क बना के रखेगा। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी भी बच्चे को जीवन में सजेस्ट करते हैं कि भाई ITI कर ले, तो उसको बोलना मत यार कि एस सी वी टी कर ले। वो एस सी वी टी करता है ना, बहुत सारी चीज़ों से परेशान हो जाता है। तो यही आप लोगों को मैं बोलूँगा। इसके अलावा कुछ और अपडेट्स है जो मैं दे देता हूँ। एन पी सी एल के फॉर्म संडे से आप लोगों के लिए डालना शुरू कर रहा हूँ। एच ए एल का आज रिजल्ट आ चुका है। जो हरियाणा की एक एप्लीकेशन लॉन्च हुई है उस पर मैं जल्दी से जल्दी आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करने वाला हूँ। जो हमारी रेलवे अप्रेंटिसशिप है उसका अभी जो ITI बच्चे पास हुए हैं वो फॉर्म नहीं फिल कर सकते हैं, चाहे उनका सर्टिफिकेट आया हो या मार्कशीट आई हो। जो एन सी एल के फॉर्म है, एन सी एल के फॉर्म भी वही बच्चे फिल कर सकते हैं जिनका ITI पहले से कंप्लीट है। जिन्होंने इस साल कंप्लीट किया है वो बच्चे उसका फॉर्म नहीं फिल कर सकते। सो मैंने इसके साथ साथ आप लोगों के लिए बहुत सारी खबरें जो है अपडेट कर दी है। इसके अलावा डी आर डी ओ की जो अप्रेंटिसशिप है वो एक आने वाली है आप लोगों के लिए। अभी अभी एक मेरे पास खबर आई है, लेकिन जब तक मुझे प्रूफ नहीं मिलेगा तब तक आप लोगों को वीडियो मैं बना के नहीं दूंगा।
इसके अलावा आईओसीएल की आप लोगों के लिए अगस्त एंड में आने की संभावना है। तो ये दो खबरें हैं। और इसके अलावा आप लोग को यही बोलूँगा, माझगांव डॉक की जो अप्रेंटिसशिप के बेस पे नौकरी आ रखी है उसका फॉर्म आप लोग फिल कर लो अगर आप एलिजिबल हैं। अदरवाइज़ ऐसी नौकरियां बहुत कम आती है। इससे पहले बैंक नोट की नौकरी आई थी, I hope कि उसमें आप लोगों ने अप्लाई किया होगा। बाकी जुड़े रहिए, इस तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। बाकी जो दूसरा चैनल है उसका लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उससे भी जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर आप लोग को ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ जो आप लोगों के डेफिनेटली काम में आने वाली है। धन्यवाद।